रोक दें। गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग क्लास नाइन विज्ञान के टॉपिक हमारे आसपास के पदार्थ इसके तीसरे कड़ी के साथ जुड़ रहे हैं। सबसे पहले दूसरी कड़ी के कुछ प्रश्न आपके हिस्से हमने छोड़े थे, उसको डिस्कस करते हैं। उसमें पहला प्रश्न यहाँ जो दिख रहा है 273 के पे बर्फ उसी तापमान पर पानी की तुलना में ठंडा करने में अधिक प्रभावी होता है। मतलब टेम्परेचर जो है 273 के केल्विन, जिसको हम लोग जीरो डिग्री सेंटीग्रेड कहेंगे, इसमें बर्फ है और इसी टेम्परेचर पे पानी है। यहाँ बर्फ और पानी का इक्विलिब्रियम यानी साम्यावस्था होती है। तो अब ये कहा गया है कि ठंडा करने में बर्फ जो है ज्यादा कारगर है। तो चूंकि बर्फ सॉलिड के स्टेट में है, इसका एनर्जी का कंटेंट वो कम होता है, इसमें एनर्जी की स्टोरेज कम होती है पानी के तुलना में। और चूंकि पानी के पास ज्यादा ऊर्जा है, ज्यादा एनर्जी है, इसका मतलब वो ज्यादा तापमान प्रोड्यूस करेगा और हम लोग यहाँ पे इसको ठंडा करना चाहते हैं। तो लो टेम्परेचर पे बर्फ के एग्जिस्टेंस के कारण इसके एनर्जी का कंटेंट कम है और ये जो एक्स्ट्रा एनर्जी अगर गेन करेगा तो वो जो है अवस्था के परिवर्तन के लिए, यानी उसी टेम्परेचर पे बर्फ जो है वो ऊर्जा को गेन करके, ऊर्जा को शोषित करके वो है अपने फिजिकल स्टेट यानी जो भौतिक अवस्था है उस पर परिवर्तन लाएगा। तो इसका मतलब बर्फ के पास जो है टेम्परेचर के बढ़ाने का कारण जो है कम है, पानी जो है आसानी से अपने टेम्परेचर को बढ़ा लेगा एनर्जी के तुलना में। इसका मतलब बर्फ में ठंडा करने की क्षमता कम है पानी के कंपैरिजन में। नेक्स्ट में देखिए, क्या अधिक गंभीर जलन उबलता पानी या भाप पैदा करता है? यानी यहाँ क्वेश्चन का पूछने का मतलब है कि अगर हम उबलता हुआ पानी लें और भाप यानी वाटर का वेपर लें तो उसमें ज्यादा गंभीर जलन किससे होगी? फिर वही बात, उबलते हुए पानी का जो अवस्था है वो तरल की यानी लिक्विड के फॉर्म में है, भाप जो है वो गैस के फॉर्म में है, और गैस के पास एनर्जी ज्यादा होती है, उस ऊर्जा ज्यादा होती है तरल के तुलना में, इसलिए अधिक सीवियर बर्निंग, अधिक गंभीर जलन जो है वो गैस के प्रेजेंस में होगा, यानी भाप जो है वो ज्यादा जलन पैदा करेगा। अब हम लोग अपने इस तीसरे पार्ट के जुड़ रहे हैं, जिसमें जो हम लोगों को यहाँ पे करना है वो क्या पदार्थ अपनी अवस्था बदल सकता है। अब आप पदार्थ की अवस्था की बात करें तो सबसे मूलभूत जो अवस्थाएँ हैं वो है ठोस, तरल या द्रव और गैस। जब एक अवस्था से दूसरे अवस्था में पदार्थ परिवर्तित होता है तो उसको हम लोग भौतिक परिवर्तन कहते हैं। भौतिक परिवर्तन में जो रासायनिक संगठन है, केमिकल कंपोजिशन है, उसमें कोई फर्क नहीं होता है। यानी अगर हम इसको ठोस को यहाँ बर्फ समझें, जो द्रव है वो पानी और गैस के फॉर्म में पानी का वाष्प। और जैसे कि हम लोग जानते हैं कि सॉलिड में ऊर्जा सबसे कम है, इनके पार्टिकल के बीच की दूरी जिसे अंतर आणविक दूरी कहते हैं वो कम होता है, अंतर आणविक बल जो है वो इसमें ज्यादा मजबूत होता है, इसकी एनर्जी कम होती है। द्रव के लिए जो वैल्यू है वो मध्यम है, यानी गैस से अगर तुलना करें तो गैस के केस में अंतर आणविक दूरी सबसे ज्यादा है, अंतर आणविक एनर्जी भी सबसे ज्यादा है और बल जो है वो सबसे कमजोर है। तो जब भी हम ठोस को द्रव में या द्रव को गैस में कन्वर्ट करना पड़े तो उस केस में मेन एम होगा एनर्जी को बढ़ाना। तो जैसे हमने यहाँ लिखा है कि तापमान बढ़ाते हैं तो कणों की गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है और अधिक ऊर्जा के साथ वो कंपन करने लगते हैं, तो कणों के बीच का अंतर आकर्षण बल कमजोर हो जाता है और उनके बीच की दूरी बढ़ जाती है, यानी अपनी परिस्थिति से, पोजीशन से वो अलग हो जाते हैं और मुक्त रूप से गति करते रहते हैं। तो इस अंतर आणविक बल के, अंतरकण बल के कमजोर होने के कारण जो है जो है भौतिक परिवर्तन होता है। सॉलिड जो है यानी ठोस जो है वो अपनी परिस्थिति बदलते हुए तरल में कन्वर्ट हो सकता है और तरल फिर गैस बनाने के चरण से, स्टेप से गुजरता है। यहाँ पे कुछ टर्म की हम लोग चर्चा करेंगे। पहला लिखा है गलनांक। गलनांक को हम लोग मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं।
तो जब कोई ठोस तरल में कन्वर्ट हो तो ये परिवर्तन जिस तापमान पे होता है उस तापमान को मेल्टिंग पॉइंट या गलनांक कहते हैं। अगर ये वन एटमॉस्फेयर के प्रेशर ये दाब पे हो तो उस समय उसको सामान्य गलनांक यानी नॉर्मल मेल्टिंग पॉइंट कहा जाता है, जो कि बर्फ के केस में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ये इसका नॉर्मल मेल्टिंग पॉइंट है और बर्फ जो है वो द्रव या तरल के रूप में यानी पानी में कन्वर्ट हो जाएगा। उसी तरह से ये तरल से जब गैस की अवस्था में आता है और पानी का कन्वर्सन होना है यानी पानी को बदलना है पानी के वेपर यानी वाष्प में, यहां भी अगर आप वन एटमॉस्फेयर का दबाव मेंटेन करें तो उस केस में पानी जो है उसका क्वथन होगा, वो बॉयल करेगा, उसको क्वथनांक या बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। और जो नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट है वो हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड है। अब जो मेल्टिंग पॉइंट की बात करते हैं तो मेल्टिंग पॉइंट में ठोस और तरल के बीच में इक्विलिब्रियम यानी संतुलन होता है, यानी इस बिंदु पे, यहाँ यहाँ बिंदु का मतलब इस तापमान से है, तो मेल्टिंग पॉइंट यानी इस तापमान पे ठोस अवस्था और तरल अवस्था दोनों साथ-साथ मौजूद होते हैं, दोनों का को एग्जिस्टेंस होगा, साथ-साथ महसूस मौजूद रहेंगे। अब जब क्वथनांक की बात करें, इसकी चर्चा हमने की है। क्वथनांक को कहते हैं हम लोग बॉइलिंग पॉइंट। क्वथनांक कहलाता है बॉइलिंग पॉइंट यानी जिसपे कोई चीज उबलती है। अब देखिए, क्वथनांक को द्रव के उस तापमान के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसमें तरल का वाष्प दबाव वायुमंडलीय दबाव के बराबर होता है, यानी वायुमंडलीय दबाव जो है इसको हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहते हैं, और तरल का वाष्प दबाव को वेपर प्रेशर कहते हैं। यानी किसी लिक्विड का वेपर प्रेशर अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होता है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर है उसके साथ जो टेम्परेचर जुड़ा हुआ है उसको हम लोग क्वथनांक कहते हैं। और किसी भी पदार्थ के लिए क्वथनांक वो तापमान बिंदु होता है जिसपे सामग्री जो है, पदार्थ जो है, तरल चरण से गैसीय चरण में कन्वर्टित हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है। वाटर के लिए ये तापमान जो है सौ डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है। ये जो सेल्सियस का पैमाना है वो पानी या बर्फ के गलनांक और पानी और वाष्प का जो क्वथनांक है उसके आधार पे है, यानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड और हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। एक जो है बर्फ का गलनांक है, दूसरा जो है वाटर का क्वथनांक है, और इसी को सौ बराबर हिस्से में बांट करके एक एक हिस्सा को एक डिग्री सेंटीग्रेड कहा गया। यानी ये जो सेल्सियस या सेंटीग्रेड पैमाना तापमान का है वो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट यानी गलनांक और क्वथनांक बर्फ और पानी से रिलेटेड है। अगली जो अवस्था परिवर्तन की चर्चा हम यहाँ करेंगे वो है ऊर्ध्वपातन। इसको कहा जाता है सब्लिमेशन। सब्लिमेशन तो तरल चरण में बदले बिना किसी पदार्थ का ठोस चरण से सीधे गैसियस चरण में परिवर्तन या संक्रमण ऊर्ध्वपातन कहलाता है। मतलब आपने ठोस को तरल में बदले बिना अगर सीधे वाष्प में कन्वर्ट किया तो ये परिवर्तन जो है, यानी ये जो प्रतिक्रिया है उसको हम लोग ऊर्ध्व पातन की प्रक्रिया यानी सब्लिमेशन कहते हैं। इसका जो करस्पॉन्डिंग टेम्परेचर होगा, इसके लिए जो तापमान होगा उसको हम लोग ऊर्ध्वपातन बिंदु या सब्लिमेशन टेम्परेचर कहते हैं। किसी भी चीज का सब्लिमेशन टेम्परेचर हमेशा उसके गलनांक से कम होगा। तो आप थोड़ा सा असहज महसूस करेंगे कि सॉलिड को बदलना है सीधे वेपर में यानी वाष्प में, और कह रहे हैं कि कम टेम्परेचर चाहिए, और अगर सॉलिड को लिक्विड में यानी तरल में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए ज्यादा टेम्परेचर चाहिए। तो ये बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर ये ऊर्ध्वपातन बिंदु यानी सब्लिमेशन टेम्परेचर किसी का अगर मेल्टिंग पॉइंट या गलनांक से कम हो तो सबसे पहले हम जो है वो सॉलिड जो है पिघलने के बजाय सीधे उसका सब्लिमेशन या ऊर्ध्वपातन होगा। लेकिन अगर मेल्टिंग पॉइंट या गलनांक ज्यादा होगा तो पहले उसको मेल्टिंग पॉइंट से गुजरना नहीं पड़ेगा, वो सीधे ही किसमें कन्वर्ट हो गया, अपने सब्लिमेशन के थ्रू वाष्प में। लेकिन अगर मान लीजिए अगर हम ये मानते कि ऊर्ध्वपातन बिंदु जो है वो गलनांक से ज्यादा है तो पहले हम गलनांक पे पहुंचेंगे, पहले वो ठोस जो है तरल में परिवर्तित हो जाएगा और तब उसका वेपर में कन्वर्ट होगा। तो जब कोई तरल जो है वाष्प में कन्वर्ट होता है तो उसको हम लोग इवेपोरेशन या वाष्पीकरण कहते हैं, जबकि सब्लिमेशन या उत्पादन में सॉलिड को सीधे बदलना है वाष्प में। और इन सारे प्रोसेस में ये जो परिवर्तन है ठोस का तरल में तरल का वाष्प में। तो ठोस जब तरल में कन्वर्ट होगा तो ये जो है मेल्टिंग या पिघलना हुआ। तरल जब वाष्प में कन्वर्ट होगा तो उसको इवेपोरेशन यानी वाष्पीकरण कहेंगे। जब ठोस जो है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, वाष्प में, तो ये ऊर्ध्वपातन है। जब ये तरल सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो इसको फ्रीजिंग यानी जमना कहते हैं। जब वाष्प तरल में कन्वर्ट होता है तब इसको हम लोग संघनन यानी कंडेंसेशन कहते हैं। और जब वाष्प सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो ये सॉलिडिफिकेशन या डिपोजिशन कहलाता है, ये भी जमना या जमाव कहलाएगा। तो इस तरह से ये डिफरेंट अवस्थाएँ हैं। जब भी किसी एक अवस्था परिवर्तन की बात करेंगे तो वो टेम्परेचर जो है फिक्स होगा, यानी जब ठोस वाष्प में या वाष्प ठोस में कन्वर्ट हो तो ऊर्ध्वपातन बिंदु और जमाव बिंदु डिपोजिशन पॉइंट वो सेम होगा और ठोस और वाष्प वहाँ पे जो है वो साम्यावस्था यानी इक्विलिब्रियम में होंगे। उसी तरह से मेल्टिंग पॉइंट पे यानी गलनांक पे ठोस और तरल की साम्यावस्था होगी और बॉइलिंग पॉइंट यानी क्वथनांक पे तरल और वाष्प की साम्यावस्था होगी। अब दबाव का क्या असर पड़ता है? जब आप दबाव या प्रेशर बढ़ाते हैं तो, तो जो कण है पदार्थ के उनके बीच की दूरी कम होती है और जब दूरी कम होगा तो उनके भौतिक अवस्था में परिवर्तन होगा और जो प्रवृत्ति होगी कि वेपर यानी वाष्प जो है वो लिक्विड की तरफ और लिक्विड जो है सॉलिड की तरफ कन्वर्ट होगा, यानी हाई प्रेशर से हम वाष्प को तरल में और तरल को सॉलिड में कन्वर्ट कर सकते हैं और जब प्रेशर को कम करेंगे तो उल्टी दिशा से ठोस, तरल और वाष्प में परिवर्तित होगा। जबकि ऊँचा तापमान वो जो है सॉलिड को यानी ठोस को तरल होते हुए वाष्प की तरफ ले जाएगा और टेम्परेचर की कमी जो है वो वाष्प को तरल होते हुए सॉलिड की तरफ लेगा। तो ये जो है दबाव का परिवर्तन का और तापमान के परिवर्तन का असर को बता रहा है। अब पदार्थ की बदलती हुई अवस्था, इसको हमने पहले आपके सामने इसका विवरण दे दिया है। सॉलिड में पार्टिकल के बीच की दूरी बहुत कम है, ये देखिए पार्टिकल नजदीक नजदीक हैं, गैप्स यानी जो रिक्त स्थान है वो कम है। यहाँ पे तुलनात्मक ढंग में जैसे ही हमने सॉलिड के बाद तरल यानी द्रव की बात की, लिक्विड की बात की, तो इसके बीच में स्पेसेस या रिक्त स्थान ज्यादा है। गैस के फेज में रिक्त स्थान और भी ज्यादा है, यानी सबसे कम पार्टिकल के बीच रिक्त स्थान जो है सॉलिड में है, उससे ज्यादा लिक्विड यानी तरल में, और सबसे ज्यादा गैस में है। और यहाँ पे हमने बदलती अवस्था का जिक्र किया, सॉलिड बदल रहा है लिक्विड में तो ये गलना हो गया। लिक्विड अगर सॉलिड में कन्वर्ट हुआ तो इसको हम लोग सॉलिडिफिकेशन या जमना कहते हैं। जब लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो रहा है तो ये वाष्पीकरण या इवेपोरेशन है। जब वेपर या गैस जो है वापस लिक्विड में आएगा तो इसको कंडेंसेशन या संघनन कहते हैं। जब सॉलिड सीधा ही गैस में कन्वर्ट हुआ तो इसके लिए हमने वर्ड यूज किया इंग्लिश में सब्लिमेशन और हिंदी में उसे ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। और जब गैस जो है वो सॉलिड में वापस कन्वर्ट होगा तो उसको डिपोजिशन या जमाव कहेंगे। तो इस तरह से ये पदार्थ की बदलती हुई अवस्थाएं थी। अब हम लोग आज के इस क्वेश्चन आंसर के सेक्शन में यानी प्रश्न के झरोखे पे आते हैं। जल की भौतिक अवस्था क्या होती है? अब सबसे पहले देखिए ये 25 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर है। अगर हम अवस्था के परिवर्तन की बात करें तो 0 डिग्री सेंटीग्रेड जो कि गलनांक है उस पे जल अपने बर्फ के साथ यानी सॉलिड फॉर्म के साथ जो है साम्यावस्था में होगा। तो 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे ठोस और तरल की साम्यावस्था होगी, यानी दोनों ही अवस्थाएं साथ-साथ दिखेंगी। 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे आपको सिर्फ ये पानी या जल के फॉर्म में होगा यानी तरल अवस्था में, और 100 डिग्री सेंटीग्रेड चूंकि ये क्वथनांक है तो इस पे तरल और गैस ये दोनों साथ-साथ मौजूद होंगे, इन दोनों के बीच में साम्यावस्था होगा। निम्नलिखित प्रेक्षणों का कारण दें। नेफ्थलीन की गेंदें जब बहुत बड़ा साइज का होता है तो उसको गेंद कह सकते हैं, और छोटे साइज है तो उसको हम लोग गोली कह सकते हैं। तो नेफ्थलीन की गोलियां बिना कोई ठोस छोड़े समय के साथ गायब होती है। मतलब क्या हुआ कि वो सॉलिड से डिसअपियर हो गया, गायब हो गया। तो जब लिक्विड में या तरल में कन्वर्ट होता तब आप उसे देख सकते थे। गायब होने का मतलब वो सीधा सॉलिड से कन्वर्ट हुआ है किसमें, वाष्प में। और ये जो प्रक्रिया है वो ऊर्ध्वपातन है। इस तरह के सब्सटेंस, इस तरह के जो पदार्थ होते हैं उसको हम लोग सब्लिमेट्स कहते हैं, या यानी ऊर्ध्वपाती पदार्थ कहते हैं। तो नेप्थलीन, कैम्फर यानी कपूर, benzoic acid, ammonium chloride NH4Cl, ये सब सब्लिमेट्स हैं। तो यानी सब्लिमेशन के कारण ये चीज हमको देखने को मिलेगी। परफ्यूम या इत्र, इसकी खुशबू या इसका महक जो है हम कई मीटर दूर बैठे हमें मिल जाती है। तो यहाँ पे जो इसके साथ कॉन्सेप्ट या विचार जुड़े हुए हैं वो ये है कि जब आप इत्र की बात करेंगे तो ये तरल है और इसमें डिफ्यूजन होने की टेंडेंसी होगी। पार्टिकल के बीच का जो फोर्स है वो कमजोर है रिलेटिवली, पार्टिकल के बीच की दूरी ज्यादा है, तो रिक्त स्थान को भरने के कोशिश में वो कई मीटर तक फैल जाता है, उसके लिए खुशबू हम लोग दूर तक महसूस करते हैं। अगला देखिए, ठोस से सीधे वाष्प बदलने की प्रक्रिया, ये प्रक्रिया जो है इसको हम लोग यहाँ पे कोई खास ठीक ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, तो इसमें हमें लिखना चाहिए कि ये प्रक्रिया जो है ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया है, जिसे सब्लिमेशन कहते हैं। अगला देखिए, वह ठोस जो उत्पादन की प्रक्रिया से गुजरता है, तो यहाँ जो ऑप्शंस हैं, बर्फ जो है ये पहले लिक्विड में कन्वर्ट होगा, सोडियम क्लोराइड सॉलिड है, पोटेशियम क्लोराइड भी सॉलिड है, लेकिन ये ऐसे सॉलिड्स हैं जो उत्पादन नहीं करते हैं, जो सब्लिमेट नहीं है, तो नेफ्थलीन, कपूर, ये सब जो है सब्लिमेशन की प्रक्रिया करते हैं, उसका ऊर्ध्वपातन होगा। अगले में देखिए, कौन सी स्थिति गैस को द्रव में बदलने के लिए सर्वाधिक अनुकूल है, ये एक प्रश्न। और दूसरा प्रश्न जो है, ये जो हमने डायग्राम या आरेख खींचा है जिसमें अलग-अलग तरह की अवस्था के परिवर्तन को आपको दर्शाना है, ए बी सी डी इस पार्ट को, तो यानी इन दो प्रश्नों के साथ हम आपको छोड़े जा रहे हैं और इसी समय कल फिर जुड़ेंगे अपने नए भाग के साथ, नई कड़ी के साथ। आप सबों का धन्यवाद।